अगर आप लोग ट्रेडिंग करके पैसे को कमाना चाहते हो और आप लोग चाहते हो कि मैं ट्रेडिंग करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसे को कमाऊं और ट्रेडिंग के लिए बेस्ट एप्लीकेशन कौन सा हो सकता है, इसी वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि वैसे तो मार्केट में ट्रेडिंग के काफ़ी सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे, लेकिन कुछ चुनिंदा बेस्ट एप्लीकेशन है जिसमें से एक बहुत ही बेस्ट एप्लीकेशन है ट्रेडिंग का, जो काफ़ी मार्केट में चर्चा में रहता है। जो ट्रेडिंग एप्लीकेशन का नाम है वो है Guru Trade 7। आज हम सीखने वाले हैं कि Guru Trade 7 एप्लीकेशन से हम ट्रेडिंग को कैसे करेंगे, Guru Trade 7 एप्लीकेशन का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। वैसे Guru Trade 7 एप्लीकेशन में काफ़ी सारे फीचर्स हमको देखने को मिल जाते हैं। वैसे ट्रेडिंग करना काफ़ी आसान काम होता है और काफ़ी मुश्किल काम होता है। गुरु ट्रेड एप्लीकेशन ये सारी चीज़ें मैनेज करता है और आप लोगों को उसमें काफ़ी सारी करेंसी भी देखने को मिलती है और उसका यूज़र इंटरफेस बहुत ही शानदार है। तो चलते हैं अपने एप्लीकेशन की तरफ। उससे पहले अगर मेरा वीडियो कहीं पर भी थोड़ा सा भी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो अब कर लेते हैं अपने वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों जैसे ही आप लोग Guru Trade 7 एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे, इसका इंस्टॉलेशन लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगा। आप चाहो तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके भी वहां से इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर आप प्ले स्टोर पे जाके इसको इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद डायरेक्टली आपको ऐसा इंटरफेस देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा, आपको लॉगिन या क्रिएट अकाउंट करना पड़ेगा। तो क्रिएट अकाउंट करने के लिए आपके पास एक ईमेल आईडी होना बहुत ज़रूरी है, साथ में आपके पास एक पासवर्ड होना बहुत ज़रूरी है। ईमेल और पासवर्ड डाल के आप अकाउंट को क्रिएट कर सकते हो। जैसे आप अकाउंट क्रिएट हो जाता है तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सबसे पहले हम दिखा देते हैं कि हमें इसमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं और किन किन चीज़ों का क्या क्या मतलब होता है। तो सबसे पहले हमें दो ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसमें से पहला मिलता है रियल अकाउंट का, दूसरा मिल जाता है डेमो अकाउंट का। जो हम आज ट्रेड करने वाले हैं वो डेमो अकाउंट से करने वाले हैं, क्योंकि रियल अकाउंट से अगर आप लोग रियल अकाउंट से करते हो या आप फ्रेशर हो या फिर बिगिनर हो, तो आपको क्या करना है, कभी भी रियल अकाउंट से ट्रेड नहीं करनी है। रियल मनी से कभी भी आपको ट्रेड नहीं करनी है, हमेशा आपको डेमो अकाउंट से सीखना है। तो आज भी मैं आपको डेमो अकाउंट से सिखाने वाला हूँ कि आपको ट्रेड को कैसे करना है, यानी कि Guru Trade 7 एप्लीकेशन में आपको ट्रेडिंग कैसे करनी है और भी सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जिसमें मैंने आपको बता दिया real account and demo accounts का। बाद में आपको एसेट्स देखने को मिल जाते हैं, प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिल जाती है। अब हम देखेंगे इसमें आपको कितनी करेंसीज देखने को मिल जाती है। तो हम करेंसी के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी करेंसीज देखने को मिल जाती है। आप चाहो तो यहाँ पे मैनुअली एसेट्स को सर्च कर सकते हो, या फिर आप लोग पॉपुलर और यहाँ पे करेंसीज देख सकते हो, कमोडिटीज देख सकते हो। कमोडिटीज मतलब होता है कि गोल्ड है, जैसे कि गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, वगैरह वगैरह, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें आप ट्रेड को कर सकते हो। अब यहाँ पे सबसे प्रॉफिट, यहाँ पे आपको एसेट्स देखने को मिल जाता है और यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिल जाती है। सबसे जो हमारा पहला करेंसी है वो जीबीपी है, जिसमें 75% का प्रॉफिट दिया हुआ है। और भी यहाँ पे काफ़ी सारी करेंसी मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पे आपको गोल्ड भी देखने को मिल जाता है एंड सिल्वर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे USDT INR में देखने को मिल जाता है, यानी इंडियन रुपीज़ में यहाँ पे आपको USDT मिल जाती है।
आज हम जो ट्रेड करेंगे वो USDT INR में करेंगे, जो कि OTC के तहत आता है और इसमें जो प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिल जाती है वो देखने को मिल जाती है 7% की। तो यहाँ पे हम INR के ऊपर क्लिक कर देते हैं एंड ओके कर देते हैं। तो यहाँ पे लोड होना शुरू हो जाता है एंड यहाँ पे आ जाता है। और यहाँ पे जो प्रॉफिट दिया है इन्होंने 70% तक के लोगों को प्रॉफिट दिया हुआ है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम देखने को मिल जाता है। अब उस टाइम फ्रेम का कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं बता देता हूँ। तो टाइम फ्रेम के ऊपर आपको टैप कर देना है एंड यहाँ पे आपको 3 मिनट का, 3 मिनट, 15 मिनट, 30 मिनट और 1 घंटे का टाइम फ्रेम देखने को मिल जाता है। जैसा कि मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि आपको मिनिमम जो टाइम फ्रेम रखना है वो 3 मिनट रखना है। अब यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शंस देखने को मिल जाता है, यहाँ पे बाई इन वन क्लिक देखने को मिल जाता है, तो मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ। एंड यहाँ पे इन्वेस्ट का ऑप्शन भी मिलता है, पुट और कॉल का ऑप्शन मिलता है। तो अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, इन्वेस्ट आप अमाउंट को कर सकते हो, आपका जितना बजट है आप उस बजट से आप इन्वेस्टमेंट को स्टार्ट कर सकते हो। एंड पुट और कॉल का क्या मतलब हो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पुट का मतलब होता है कि जब भी कोई मार्केट होता है, जो मार्केट होता है वो डाउनफॉल की ओर जाता है। मार्केट जब डाउनफॉल की ओर जाता है, रेड कैंडल बनता है, उसमें रेड बना हुआ है, यानी कि पुट का जो कलर है वो रेड है और यहाँ पे कॉल का जो कलर है वो ग्रीन है। अब यहाँ पे अगर आप गिरते हुए मार्केट पे प्रॉफिट उठाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको जब मार्केट आपका गिर रहा हो, यानी कि जो आपका चार्ट है वो गिरता हुआ दिखाई दे, तो आपको पुट के ऊपर पैसे को लगा देना है। जैसे आप पुट के ऊपर ट्रेड ले लेते हो, आप पुट के ऊपर ट्रेड लेने के बाद मार्केट नीचे जाएगा, आपको 100% पता है। लेकिन आपको कैसे पता चलेगा 100% कैसे कब पता चलेगा, जब आप इसके बारे में अच्छे से नॉलेज ले पाओगे। इसके ऊपर काफ़ी सारी किताबें भी हैं, आप चाहो तो मैं उन बुक्स का भी रिव्यू कर दूंगा आप लोगों के लिए और आप लोगों को गिव अवे में भी प्रोवाइड करा दूंगा ट्रेडिंग की बुक्स, अगर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे तो। अब क्या करना है, अब मैंने आपको बताया पुट में आपको पैसे को कैसे लगाना है। अब कॉल में आपको देखने को मिल जाता है ग्रीन कलर। अब कॉल पे ग्रीन कलर देखने को मिलता है तो इसका मतलब क्या होता है कि जब कोई मार्केट ऊपर की ओर ग्रो करता है, यानी कि ग्रोइंग फील्ड में होता है, ग्रोइंग स्टेज पे होता है, तब जो उसका कलर होता है वो ग्रीन होता है, ग्रीन सिंबल देखने को मिल जाता है। तो अब जैसे कोई मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है, यानी कि किसी भी करेंसी का मार्केट ऊपर की ओर जाता है, तो समझ लो अगर आपने कॉल के ऊपर पैसा लगाया तो आप प्रॉफिट में जाओगे। अब एग्जाम्पल के लिए हम प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में दोनों में अंतर समझ लेते हैं। प्रॉफिट डिफरेंट यानी कि डिफरेंट समझ लेते हैं दोनों का, प्रॉफिट एंड लॉस का। तो अगर आपने प्रॉफिट कैसे होता है, अगर आपने पुट के ऊपर पैसा लगाया और मार्केट डाउन चला गया तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा, और अगर आपने कॉल के ऊपर पैसा लगा और मार्केट डाउन चला गया तो आपको यहाँ पे लॉस हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें वन क्लिक, अब यहाँ पे हमें बाई, यहाँ पे बाई इन वन क्लिक देखने को मिल जाता है, तो इसके ऊपर हम ओपन कर देते हैं, यानी इसको इनेबल कर देते हैं। अब हम जो पैसा लगाने वाले हैं वो लगाने वाले हैं, हम देख लेते हैं एक बार चार्ट को। चार्ट को समझने के बाद हमने देखा कि यहाँ पे हमें जो पैसा लगाना चाहिए वो यहाँ पे हमें कॉल के ऊपर पैसा लगाना चाहिए। तो हमने 20 रुपये कॉल के ऊपर लगा दिया है। अब यहाँ पे देखो जो हमारा एग्जिट पॉइंट है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद यहाँ पे देखो जो हमारा एग्जिट पॉइंट है वो यहाँ पे दिख रहा है। अगर यहाँ से जो क्या होता है, अगर हमें लॉस होगा तो वो लॉस कैसे होगा। अब जैसे जो चार्ट जा रहा है हमारे एग्जिट पॉइंट के पास जाते जाते अगर ये मार्केट नीचे की ओर आ गया, यानी कि जो ये चार्ट बन रहा है ना ये नीचे की ओर चला गया, तो हमें 100% लॉस देखने को मिलेगा। लेकिन जो हमने अमाउंट लगाया है वो बहुत ही कम अमाउंट लगाया है, बहुत ही मिनिमम अमाउंट लगाया है, 20 रुपीज़, 20 रुपये की हमने ट्रेड को लिया है। अब मैं आपको बता देता हूँ आपको करना क्या है। जब भी आप ट्रेडिंग करो ना तो सबसे पहले आपको डेमो अकाउंट से ट्रेड को करना है, क्योंकि अगर आपका रियल अमाउंट आप नुकसान में जाएगा तो आपका माइंड हमेशा यही कहेगा कि ट्रेडिंग आपके लिए नहीं बना है और ट्रेडिंग से आप पैसे को नहीं कमा सकते हो। तो आपको क्या करना है, हमेशा आपको डेमो अकाउंट से ट्रेड को करना है। अब जैसे कि मुझे लॉस होने वाला है, अगर ये फिर से वापस से एक बार ऊपर की ओर मूव कर ले या फिर टर्न हो जाए एक बार में ऊपर की ओर, तो यहाँ पे देखो हमें 20 रुपीज़ का लॉस हो चुका है। अब जैसे कि यहाँ पे हमने कॉल के ऊपर लगाया था, अमाउंट 20 रुपये था, प्रॉफिट भी 20 रुपये होने वाला था, लेकिन जो क्लोजिंग प्राइस है 82 रुपये के ऊपर यहाँ पे क्लोज हो चुका है। अब यहाँ पे देखो हमें 100% लॉस देखने को मिल गया है। अब यहाँ पे हम एक ट्रेड और लेंगे, यहाँ पे एक बार और देखेंगे तो यहाँ पे अभी क्या होगा कि मार्केट वापस से डाउन जाएगा, तो यहाँ पे हमने पुट के ऊपर लगा दिया, मार्केट डाउन जाएगा। अगर ये फिर से वापस से और ऊपर की ओर चला गया, यानी कि वापस से जैसे कि अभी ऊपर की ओर कितना ऊपर जा रहा है यहाँ पे आप देख सकते हो। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको देखना है। अब यहाँ पे देख सकते हो इस चार्ट को समझते हुए, यानी कि कैंडल्स को समझते हुए आपको यहाँ पे ट्रेड लेनी है। अगर आप कैंडल को समझना सीख गए कि ग्रीन कैंडल और ये रेड कैंडल को समझना सीख गए या फिर इस चार्ट फ्रेम को समझना सीख गए, तो आप 100% प्रॉफिट उठा पाओगे ट्रेडिंग से, और आप ट्रेडिंग से महीने का लाखों रुपए अर्न कर पाओगे, ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे और भी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। अब हम नीचे जो दी गई हैं इन चीज़ों के बारे में हम एक बार समझ लेते हैं। तो यहाँ पे न्यूज़ फीड देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पे हमें काफ़ी सारी करेंसीज के बारे में न्यूज़ देखने को मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पे हमें यूरो के बारे में एक न्यूज़ फीड देखने को मिल जाती है, यूरो वर्सेस USDT के बारे में देखने को मिल जाती है, और यहाँ पे GBPY के बारे में न्यूज़ देखने को मिल जाती है। और भी जितनी भी करेंसी हमारे मार्केट में ट्रेंड करती रहती हैं उन सारी करेंसी के बारे में यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है न्यूज़। अब यहाँ पे क्या आपको हेल्प सेंटर मिल जाता है। अब हेल्प सेंटर में आपको हेल्प लेनी पड़ सकती है। जब भी अगर आप कभी भी ट्रेड कर रहे हो और ट्रेडिंग से आपको कभी भी कोई दिक्कत हो गई, आपने अमाउंट को डिपॉजिट किया, आपका अमाउंट आपके आईडी पे या आपके अकाउंट में रिसीव नहीं हुआ, तो आप यहाँ पे इनका हेल्प सेंटर से ऑनलाइन सपोर्ट से, जो कि ओपन हो जाता है सुबह के 9 बजे से शाम के 5 बजे तक ओपन रहता है, एंड इनका ईमेल आईडी से आप इनको मेल कर सकते हो। अगर आपका ऑनलाइन सपोर्ट से आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन या सेटिस्फैक्शन आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप ईमेल कर सकते हो इनका जो मेल है वो एक दिन के अंदर अंदर आपको ये रिप्लाई दे देंगे। एंड अगर आपके पास फिर भी कोई क्वेश्चन एंड आंसर रह जाते हैं तो इनके क्वेश्चन यहाँ से आप क्वेश्चन आंसर ले सकते हो कि आपको ट्रेड कैसे करना है, डेमो अकाउंट से कैसे करना है, डिपॉजिट कैसे करना है, विड्रॉ कैसे करना है एंड अदर्स। यहाँ पे सारी चीज़ें आपको मेंशन की गई हैं जो आप वन बाई वन आप समझ सकते हो। यहाँ पे आप देख लेते हैं हमें ट्रेड में क्या हुआ, तो हमें ट्रेड में यहाँ पे नुकसान हो चुका है, यानी कि हमें लॉस हो चुका है। अब यहाँ पे आपको हिस्ट्री देखने को मिल जाती है, जैसे कि हमारी दो ट्रेड हमने ली थी और यहाँ पे दोनों ट्रेड में हमको लॉस हुआ है। पहला जो हमने कॉल के ऊपर लगाया था तो 20 रुपीज़ उसमें लॉस हुआ था और दूसरा जो हमने पुट के ऊपर लगाया था उसमें भी आपको लॉस हुआ है। यहाँ पे आपको देख सकते हो एक ट्रेड में ज़रूर हमें प्रॉफिट हुआ था, बाकी ट्रेडों में हमको लॉस देखने को मिल गया है। अब हम जानते हैं कि इसमें डिपॉजिट एंड विड्रॉ को कैसे करना है। अगर आपने ये वीडियो लास्ट तक देखा होगा तो आपको ये समझ आया है कि आपको सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी ट्रेड कैसे करना है। अब हम बताते हैं इसमें आपको डिपॉजिट एंड विड्रॉ कैसे करना है। तो जो टोटल बैलेंस होगा वो आपको टोटल बैलेंस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अभी जो मेरा टोटल बैलेंस है वो 00 रुपीज़ शो हो रहा है। एंड डिपॉजिट करने के लिए आपको डिपॉजिट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जो यहाँ पे आप मिनिमम डिपॉजिट है वो 100 रुपये से लेके आप 50,000 रुपये तक का कर सकते हो अपने यूपीआई के through, like this Google Pay, PhonePe, Paytm के जरिए आप यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हो। एंड बैक बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब विड्रॉ के ऊपर क्लिक करना है। जैसे कि आपने डिपॉजिट कर लिया, अब डिपॉजिट करने के बाद आपने कोई भी ट्रेड लिया और ट्रेड में हो गया आपको प्रॉफिट, या आपने प्रॉफिट को बुक कर लिया, तो आपको क्या करना है भाई, विड्रॉ भी करना पड़ेगा। तो विड्रॉ बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे विड्रॉ करने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपने अभी तक कोई डिपॉजिट नहीं किया तो आपको विड्रॉ करने से पहले आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा। जैसे आपने 100 रुपये का डिपॉजिट ले लिया है तो आपको डिपॉजिट करने के बाद आपको अपनी बैंक डिटेल्स को फिल कर देना है। जैसे आप बैंक डिटेल्स को फिल कर देते हो, आप बैंक डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सेव कर देना है एंड डिपॉजिट हो सकता है। अब यहाँ पे आपका ट्रांजेक्शन शो होगा, जो भी आपने डिपॉजिट किया होगा एंड विड्रॉ किया होगा, सारा का सारा आपका ट्रांजेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। बैक आ जाना है। यहाँ पे आपको एक नया चीज मिल जाता है स्टेटस का। अब आपका स्टेटस कैसे बनेगा, जैसे कि आपने 100 रुपये की ट्रेड ली या 100 रुपये का डिपॉजिट लिया तो आप बेसिक प्लान में रहोगे। एंड यहाँ पे आपने 1000 रुपये का ट्रेड लिया या फिर आप लोगों ने 1000 रुपये डिपॉजिट किया तो आप सिल्वर प्लान में शिफ्ट हो जाएंगे। और अगर आपने 5000 रुपये का ट्रेड ले लिया या फिर 5000 रुपये तक का डिपॉजिट कर लिया तो आप गोल्ड प्लान में शिफ्ट हो जाएंगे। और आपने 20,000 रुपये तक का ट्रेड ले लिया या फिर 20,000 रुपये डिपॉजिट कर दिया तो आप प्लेटिनम प्लान में शिफ्ट हो जाएंगे। और आपने 50,000 रुपये का डिपॉजिट कर दिया या फिर ट्रेड ले लिया तो आप डायमंड प्लान में शिफ्ट हो जाएंगे, और जिसमें आप मैक्सिमम पोजीशन के टाइम तक आप ट्रेड को ले सकते हैं। एंड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आप विड्रॉ को भी ले सकते हैं। मल्टीप्लाई आप कर सकते हो कि आप 50,000 में से आप कितना ज़्यादा विड्रॉ को ले सकते हैं, जितना अर्न करोगे उतना आप विड्रॉ ले सकते हो। यहाँ पे आपको ट्यूटोरियल देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको समझना है कि हमें ट्रेडिंग को कैसे करनी है तो यहाँ पे आपको ट्यूटोरियल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे कॉल पुट ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। जैसे कि अगर आपने पैसा कॉल के ऊपर लगाया तो यहाँ पे आपका प्रॉफिट 100% देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे हम आ चुके हैं वापस से ट्रेड के ऊपर। तो आपको यहाँ पे ट्रेडिंग आपको कैसे करनी है मैंने आपको A to Z knowledge दे दी है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ज़्यादा से ज़्यादा खुद से ट्रेडिंग करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको बुक्स पढ़नी है जिससे आप ट्रेडिंग को कर सकते हो। अगर आपको किसी अगर आपको किसी भी करेंसी में लॉस हो रहा है तो आपको क्या करना है, करेंसी को चेंज कर लेना है। यहाँ पे आपको मल्टीपल करेंसी मिल जाती है जिन पे आप ट्रेड को कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोग बताओ ये Guru Trade 7 एप्लीकेशन का वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आप लोग को ट्रेडिंग से भी इंटरेस्ट है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं ट्रेडिंग से रिलेटेड और भी ज़्यादा अंदर का कंटेंट लेके आऊँ तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है। मैं बेस्ट से बेस्ट कंटेंट लेके आऊँगा जो आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट रहेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।